बच्चों, आज की हमारी कहानी है kele kisne khaye। एक था भालू और एक थी लोमड़ी। भालू का नाम था टीपू, लोमड़ी का नाम था मीटू। दोनों अच्छे दोस्त थे। एक दिन जंगल में घूमते घूमते टीपू और मीटू को केलों का एक गुच्छा मिला। उन्होंने सोचा, चलो इन्हें गिनते हैं, फिर आपस में बराबर बांटकर खा लेंगे। वे एक पेड़ के नीचे बैठ गए। उन्होंने गिनना शुरू किया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। दोनों ने अपने पास चार चार केले रख लिए। एक केला बच गया। अब यह केला किसे मिले, दोनों समझ नहीं पा रहे थे। तभी टीपू ने कहा, हम यह केला बीच में रखकर अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। जो अपनी आंखें बाद में खोलेगा, केला उसी को को मिलेगा। मीटू को यह बात जच गई। दोनों ने अपने चार चार केले बगल में रख लिए। उस एक केले को बीच में रख लिया। दोनों आंख बंद करके बैठ गए। वे बहुत देर तक ऐसे ही बैठे रहे, क्योंकि अगर टीपू पहले आंख खोल लेता तो मीटू को केला मिल जाता, और अगर मीटू पहले आंखों को खोल लेता तो टीपू को केला मिल जाता। थोड़ी देर बाद उन्हें हंसी की आवाज़ सुनाई दी। दोनों ने आंखें खोली। उन्होंने इधर उधर देखा तो कोई नहीं दिखा। हंसी की आवाज़ फिर आई। टीपू ने ऊपर देखा, पेड़ पर मीकू बंदर बैठा था। वह पेड़ पर बैठकर केला खा रहा था। टीपू और मीटू ने अपने अगल-बगल देखा, उनके सारे केले गायब थे। ओह, पेड़ पर बैठा मीकू बंदर उनके सारे केले खा गया था। केवल एक ही केला बचा था। वह हंसते हुए बोला, तुम दोनों अगर पहले ही फैसला कर लेते तो शायद तुम्हारे सारे केले बच जाते। अब जल्दी से फैसला कर लो, नहीं तो मैं इस केले को भी खा जाऊंगा। दोनों सोचने लगे, काश हमने फैसला करने में इतनी देर ना लगाई होती। वे सोचते ही रह गए और मीकू सारे केले खा गया। तो बच्चों, हमने इस कहानी से क्या जाना कि हमें अपनी आपस की लड़ाई प्रेम और प्यार से आपस में ही सुलझा लेनी चाहिए, क्योंकि तीसरे को जब हमारी लड़ाई के बारे में पता चलेगा तो हमेशा वो उसका फ़ायदा उठाएगा और इसमें दोनों का ही नुकसान होगा। If you like it, please like, share and subscribe. Thank you for watching us.